हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज हम शेयर करने जा रहे हैं राजस्थान का प्रसिद्ध churma recipe, और वो भी मेरे मम्मी के हाथ का बना हुआ चूरमा और बिल्कुल देसी तरीके से। तो यह हमने एक चम्मच घी लिया है, इसमें चार कप आटा लिया है छान कर, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने मिक्स कर लिया है। अब हम पानी लेंगे और उससे आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। और चूरमे का आटा थोड़ा सख्त होता है, तो हमें इसी तरीके से कंटिन्यू पानी डालते हुए थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी डालना है। इस तरीके से हमें सख्त आटा लगाकर तैयार कर लेना है। देखिए इसको लगाने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इस तरीके से हम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। और हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं गूँथना होता है। तो देखिए ये हमारा आटा लगकर तैयार है चूरमे का। अब हम इसमें से पिंडे बनाएंगे। तो हम इस तरीके इस साइज़ के गोले लेंगे, उससे हम इस तरीके के शेप में पिंडे बना लेंगे। आप सर्कल शेप में भी बना सकते हो। तो सेम ऐसे ही बनाकर तैयार करने। फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो ये हमारे चूरमे के पिंडे बनकर तैयार हैं। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं जिधर हमने आग तैयार की है। तो देखिए ये हमारी हल्की आग तैयार हो चुकी है। इसको एक साइड में निकाल लेंगे थोड़ी सी आग, और दूसरी साइड जो धुआं निकल रहा है उसको होने देंगे और जलने देंगे। और इस तरीके से हम पिंडों को रखकर इस पर सेक लेंगे। और हमें इनको बार-बार पलटते रहना है और गोल्डन ब्राउन होने तक हमको इनको सेक कर तैयार करना है। हमें इनको जलाना बिल्कुल भी नहीं है, सेम ऐसे ही सेक कर तैयार करना है। तो देखिए ये हमारे पिंडे सिक चुके हैं। अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद जो हमने आग बनाई थी उसको इस तरीके से किसी भी लकड़ी की सहायता से तोड़ लेंगे, बारीक कर लेंगे। उसके बाद हम इस आग के अंदर पिंडों को रखेंगे इस तरीके से, और ऊपर से फिर से आग डाल देंगे। थोड़ी सी आग नीचे रखेंगे और थोड़ी सी ऊपर रखेंगे। तो राजस्थान में इसी तरीके से चूरमा बनाया जाता है। अब हम आधा घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। आधा घंटा हो चुका है और अब हम इनको चेक कर लेंगे। यदि हल्के कच्चे रह जाएं तो हम थोड़ी देर के लिए और रख सकते हैं। तो अब हमने इनको बाहर निकाल लिया है। हमारे पिंडे अच्छे से सिक चुके हैं। सेम ऐसे ही सेक कर तैयार करने हैं। और उसके बाद हम कोई भी साफ़ कपड़ा लेकर उससे हम इसको साफ़ कर लेंगे, अच्छे से पोंछ लेंगे इनको, इनकी राख को हटा लेंगे। सेम ऐसे ही हमें तैयार करने हैं। उसके बाद हमाम दस्ता लेंगे और उसमें हम इन पिंडों को डाल देंगे इस तरीके से, सिके हुए पिंडों को, और कूट दरदरा कूट कर तैयार कर लेंगे। उसके बाद किसी भी चलनी या मोटे चलने की सहायता से हम इनको छान लेंगे। जो मैंने ये दरदरा कूट कर तैयार किया है।
तो इसी तरीके से हमें छानना है, देसी तरीके से हम इसी तरीके से बनाते हैं चूरमा। उसके बाद हम रवा लेंगे, आप बूरा भी ले सकते हो। ये हमने दो कप रवा लिया है इसमें। ये ड्राई फ्रूट्स है, किशमिश और काजू। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। तो घी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, कम या ज़्यादा। हमारे राजस्थान में घी ज़्यादा डालते हैं तो हमने इसमें दो से ढाई कप घी डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा चूरमा बनकर तैयार है। धन्यवाद।